Hello friends, आज हम बात करेंगे Pilot V5 versus V7। तो देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, ये दोनों ही पेन पायलट की तरफ से आते हैं और बहुत ही एफिशिएंट और बहुत ही अच्छे पेन है। दोनों का इंक बहुत ही अच्छा है। ये है Pilot v5 और ये है Pilot v7। दोस्तों एक में 0.5 mm का टिप आता है और दूसरे में 0.7 mm का आता है। इसी टिप के कारण दोस्तों V7 थोड़ा सा स्मूथ चलाता है V5 से। दोस्तों V5 जो है उसे आप अपने असाइनमेंट, अपने प्रोजेक्ट्स इसमें यूज़ कर सकते हैं। बाकी V7 को आप होमवर्क, मैथ्स करने में इस्तेमाल कर सकते हैं और ऐसे चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें आप बहुत ही तेज़ी से लिखना चाहते हो। अब मैं दोस्तों आपको कुछ लिख के दिखाऊंगा पहले V5 से। तो देखिए इसका इंक अच्छा है और ये प्रोजेक्ट्स के लिए बहुत ही अच्छा है दोस्तों, क्योंकि इसमें ज़्यादा इंक फ्लो ना होने के कारण पेपर में कोई ज़्यादा इंक नहीं आएगा, जिससे दोस्तों कुछ हौच पौच नहीं होगा ज़्यादा। तो ये बेटर है प्रोजेक्ट्स के लिए। अब आते हैं V7 पे। तो देख सकते हैं दोस्तों इसका इंक बहुत ही मोटा है और ये बहुत ही स्मूथ चला रहा है। मेरे पास ये V7 का एक ब्लू वाला है, तो आप जैसे कि देख सकते हैं ब्लू वाला भी काफ़ी अच्छा चला रहा है और ये डेली यूज़ के लिए मैं कह रहा हूँ दोस्तों बहुत ही अच्छा है। आप कभी बोर नहीं होंगे लिखते लिखते, बहुत ही स्मूथ चलाता है ये। तो जैसे कि आपने देखा दोस्तों V7 और V5 के बीच का डिफरेंस, सब पेन अच्छा है दोस्तों, बट आपको डिसाइड करना है कि आपको कैसा लिखना है। आपको मोटा इंक चाहिए या पतला इंक चाहिए, आपको ज़्यादा इंक फ्लो पसंद है या कम इंक फ्लो पसंद है, आपके सूटेबिलिटी के हिसाब से आप लिख सकते हैं। मैं कह रहा हूँ दोस्तों ये पेन्स बहुत ही अच्छे हैं, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। आप डेली यूज़ के लिए इनको यूज़ कर सकते हैं, प्रोजेक्ट्स में इनको यूज़ कर सकते हैं, कोई भी एग्ज़ाम्स हो इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था आज का रिव्यू। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।